सरकार ने नॉन बासमती चावल के निर्यात पर लगी रोक हटा देने के बाद भारत में चावल की कीमतें कुछ दिनों में 10 से 15 परसेंट तक बढ़ गई हैं, जबकि वैश्विक स्तर पर चावल की कीमतें 15 परसेंट तक गिर चुकी हैं। हाल में बढ़ी इन कीमतों का कारण भारत से चावल के निर्यात की बढ़ती मांग ने घरेलू बाजार में कमी से कीमतों को ऊंचा कर दिया है। सरकार ने नॉन बासमती सफ़ेद चावल पर निर्यात शुल्क को समाप्त कर दिया है और परबोल्ड चावल पर कर को 10 परसेंट कर दिया है। यह निर्णय बासमती चावल पर न्यूनतम निर्यात मूल्य एमईपी हटाने के कुछ ही हफ्तों बाद लिया गया। भारत के पास अभी चावल के अच्छे भंडार हैं, जिससे घरेलू बाजार में कीमतों पर असर पड़ा है। जानकारों की माने तो थाईलैंड के एक विशेष चावल की कीमत जो पहले 800 डॉलर प्रति टन थी, हाल ही में गिरकर 710 डॉलर प्रति टन हो गई है। भारत ने अपने निर्यात को खोलने के कारण थाईलैंड, वियतनाम और फिलीपींस से आने वाले चावल की कीमतों पर दबाव बना है। पिछले एक सप्ताह में सभी प्रकार के नॉन बासमती चावल की कीमतें 10 से 15 परसेंट बढ़ गई हैं और इनमें गिरावट की कोई संभावना नहीं है। 2023 से 24 में भारत का चावल निर्यात पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में 6.5 परसेंट कम है। भारत वैश्विक चावल बाजार में 45 परसेंट हिस्सेदारी रखता है और इसके प्रमुख निर्यात गंतव्य में ईरान, सऊदी अरब, चीन, बेनिन और संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। जानकारों का कहना है कि चावल की बढ़ती वैश्विक मांग के कारण घरेलू कीमतें बढ़ रही हैं, जो त्योहारी सीजन में उपभोक्ताओं को प्रभावित कर सकती हैं। चावल की घरेलू कीमतें तब तक मजबूत रहेंगी जब तक नई फसल नहीं आती। चावल की वैश्विक मांग काफी अधिक है। गोल्डन चावल जो अफ्रीका और अन्य छोटे देशों में निर्यात किया जाता है, इसकी कीमतें पैंतीस रुपये प्रति किलो से बढ़कर इकतालीस रुपये प्रति किलो हो गई हैं। वित्त वर्ष 24 में भारत ने पाँच दशमलव आठ तीन अरब डॉलर मूल्य के रिकॉर्ड बावन दशमलव चार लाख टन सुगंधित चावल का निर्यात किया। जीआई टैग वाला बासमती चावल पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू और कश्मीर और उत्तराखंड के सत्तर से ज्यादा जिलों में उगाया जाता है। सुगंधित और लंबे दाने वाला यह चावल वैश्विक बाजारों में प्रीमियम पर बिकता है। विश्व सुगंधित चावल बाजार में भारत की हिस्सेदारी लगभग 80 परसेंट है, जबकि बासमती चावल के निर्यात में पाकिस्तान की हिस्सेदारी लगभग 20 परसेंट है। Bureau report, Market Times TV.